ग्रेंड ग्रूप के नए CEO महिपाल सिंग रावत ने पंडरी इस्थित ग्रेंड हेज़वे दफ्तर में कारेभार संभाल लिया है। इस मौके पर ग्रेंड ग्रूप के चेर्में गुरुजण सिंग हुरा ने बदाई दी और उमीद जताई की ग्रेंड वीजन के नए CEO महिपाल सिंग रावत ने पंडरी इस्थित ग्रेंड हेज़वे दफ्तर में कारेभार संभाल लिया है। इस मौके पर ग्रेंड ग्रूप के चेर्में गुरुजण सिंग हुरा ने बदाई देते हुए और उमीद जताते हुए कहा कि नए CEO के आने से इंटरनेट और केबल कारोबार में नई उचाईयां नई टेक्टोलोजी देखने को मिलेगी। 2008 में डीजी केबल लाउंच हुआ है। उस समय महिपाल सिंग उनके दफ्तर में साथ थे। वे देश भर में केबल के जाने माने जानकार हैं। इनके कारेों से 36 गड़ के केबल आपरेटर काफी लाभानवित होंगे। वही नए CEO महिपाल सिंग रावत ने कहा कि उन्हें केबल टीवी और ब्रॉट बैंड से काफी अनुभाव है। जिसका लाभ ग्रेंड ग्रूप को निश्चित रूप से मिलेगा। वे रैपूर में ही रहकर अपनी सेवाएं देंगे। उन्हें इस बात की बेहत खुशी है कि एक बार फिर ग्रेंड ग्रूप के CMD गुरुचरन सिंग होरा के लीड में कारे करने का मौका मिला है। इस वर्सों से केबल के वैसाय में हैं और बहुत हर्ष की बात है कि हमारे बीच इस कंपनी को ग्रोग करने के लिए महिकार सिंग रावत जो की केबल इंडस्टी का एक जाना पहचाना नाम है। इनकी सेवाएं, जीओ से लेके हैथ्वे, सिटी के बेल और बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियां जिसमें इन्होंने काम किया और मेरा नियुदन इन्होंने सुिकार किया। और आज सी-ओ कि रूप में हमारे संस्तार में आज इनकी पस्तिति हो रही है। मैं इनका स्वागत करता हूं और निसंदे यह बात बताना चाहता हूं कि इनके कारों का लाग जो है हमारी कमपनी को मिलेगा और कमपनी दिन दोनी राच चोगनी करेगी ऐसी मैं पिक्षा करता हूं और उनको बहुत शुब कामना है देता हूं बस पहली बात तो मैं धन्यवाद करूंगा होरा जी का की मुझे एक मौका दिया गया है 36 पहले भी मेरा बहुत पुराना विस्सा है 36 से पर इस रोल में अब मैं पहली बार आया हूँ और नो डाउट होरा जी का काम करने बहुत मज़ा आएगा उनकी leadership में काम करेंगे और Grand Vision को बहुत आगे जाएंगे और हमारी कोशिस ही है कि इसको 36 पहले बाहर भी इसको expansion हो और national company बनाएंगे broadband को भी और cable TV को भी तो मुझे बहुत खुशी है और आप 36 पहले रहूँगा और यहीं बैटके सारा काम देखूँगा Thank you very much Bureau Report Grand ASEAN News